Hello student, welcome to my YouTube channel. Today we will discuss about words problem based on ratio, है ना। प्रीवियस वीडियो में हम लोग ratio के बारे में सीखे थे कि ratio किसको कहते हैं, है ना, उस पर कुछ क्वेश्चंस हम लोग बनाए थे। आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे कि वर्ड्स प्रॉब्लम अगर ratio पे आ जाए तो कैसे उसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो हम लोग का आज का टॉपिक है वर्ड्स प्रॉब्लम ऑन ratio, ठीक ठीक। तो क्वेश्चन नंबर वन हम लेकर चलते हैं, ठीक है। Question number one, see question number one, two numbers are in the ratio seven is to eleven. If seven is added to each of the numbers the ratio become two is to three, find the number, ठीक है। तो इस कंडीशन में हमारा दो नंबर है, है ना, लेट दी नंबर्स, है ना, be seven x and eleven x, ठीक। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन कह रहा है कि seven is added to each number, मतलब दोनों नंबर में फर्स्ट नंबर में भी सेवन ऐड हो गया और सेकंड नंबर में भी क्या हो गया, सेवन ऐड हो गया, है ना। इन दोनों का ratio, इन दोनों का ratio कितना हो गया, two by three. Now we have to find the value of x and we will put the value of x over here, we will get the required number, है ना। सो ऑन कैलकुलेटिंग, तो लीनियर इक्वेशन हम पढ़ रखे हैं, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे सेवन एक्स प्लस सेवन को, है ना, टू को मल्टीप्लाई करेंगे इलेवन एक्स प्लस सेवन को। अब ये क्या हो गया, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हम लोग जानते हैं, है ना, थ्री को न्यूमरेटर से and this numerator is multiplied with this denominator, ठीक है। This becomes twenty one x plus twenty one, twenty two x plus fourteen, ठीक। It becomes twenty one x minus twenty two x is equal to fourteen minus twenty one, minus x is equal to minus seven, minus minus cancel out, therefore the value of x is 7. Now the first number is, first number is equal to 7x, that is 7 into 749, and second number is, second number is 11x, 11 into 7, that becomes 77. This is your required answer, ठीक है। तो ये हमारा वर्ड्स प्रॉब्लम का पहला क्वेश्चन रहा। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टू में।
See, we have question number second. A bag contains 50 paise, 25 paise and 10 paise coins in the ratio 5 is to 9 is to 4 amounting to rupees 206. Find the number of coins of each type. ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि एक बैग है जिसमें 50 पैसा, 25 पैसा और 10 पैसा का कॉइन है। ठीक, उन सबको अगर कैलकुलेट किया जाता है अमाउंट में तो हमको दो सौ छः रुपया मिलता है, 206 है ना। We got the amount that is 206। Find the number of coins of each type. अब कितने हम माने हमारे पास नंबर ऑफ कॉइन्स जो है 50 पैसा का कितना है, है ना, 25 पैसा का कितना है, 10 पैसा का कितना है, ठीक है, ये हमको फाइंड आउट करना है। तो वो दिया हुआ है आपको क्वेश्चन में दिया हुआ ratio में, है ना, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं दिया हुआ है, कंपैरिजन करके मतलब कि ratio में दिया हुआ है। तो हमको टोटल अमाउंट मतलब कि 50 पैसा का कितना अमाउंट नहीं पूछ रहा है, नंबर ऑफ कॉइन्स पूछ रहा है, ठीक है। तो let the number of coins of 50 paisa, 25 paisa and 10 paisa be क्या क्या है, five x, nine x and four x, ठीक है, रिस्पेक्टिवली। ठीक, तो एक बात बताओ कि नंबर ऑफ 50 पैसा जो कॉइन है वो कितना है, फाइव एक्स है। तो एक अगर कॉइन हम लेते हैं 50 पैसा का तो वो 50 पैसा अमाउंट होगा। दो कॉइन अगर 50 पैसा का लेते हैं तो वो एक रुपया के अमाउंट के बराबर होगा, ठीक है। तो उसी तरह तो हमारे पास 50 पैसा का है तो उसको हम फाइव एक्स को क्या करेंगे, 50 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये पैसा में आएगा। इसको रुपीज़ में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, 100 से डिवाइड करेंगे। तो ये हमारे अमाउंट हो जाएगा किसका, 50 पैसा का, है ना, अमाउंट ऑफ 50 पैसा कॉइन is equal to इतना। तो इसको सॉल्व करेंगे तो फिफ्टी वन जा two five x by two इतना रुपीज़ आ जाएगा। ये क्या अमाउंट आएगा, रुपीज़ में आएगा, ठीक है। उसी तरह अमाउंट ऑफ 25 पैसा कॉइन है ना इज इक्वल टू क्या है, नाइन एक्स है ना, तो nine x into twenty five by hundred करेंगे तो जो आएगा that is जो अमाउंट आएगा वो भी क्या चीज़ में आएगा, रुपीज़ में आएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा नाइन एक्स बाई फोर, कितना हो जाएगा, नाइन एक्स बाई फोर, इतना रुपीज़ हो जाएगा, ठीक है। Amount of ten paisa coin is equal to rupees, ten paisa का टोटल कॉइन है फोर एक्स, है ना, तो टेन बाई हंड्रेड कर देंगे तो ये हो जाएगा rupees zero zero cancel, और टू टू जा फोर, टू फाइव जा, तो टू एक्स बाई फाइव कितना आ गया, टू एक्स बाई फाइव। तो इन तीनों को अगर हम सम कर दें तो टोटल अमाउंट निकल जाएगा, है ना। Total amount is equal to rupees two hundred six दिया हुआ है ना, और टोटल अमाउंट हम निकाल देंगे इन तीनों का सम के बराबर होगा जाएगा five x by two plus nine x by four plus two x by five is equal to rupees two hundred six. ठीक, इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमको एक्स का वैल्यू आ जाएगा five four and two, five four जो ट्वेंटी आई थिंक एलसीएम हो जाएगा। क्या हो जाएगा एलसीएम, ट्वेंटी। तो टू से करेंगे टेन टाइम्स फिफ्टी एक्स, फोर से करेंगे फाइव टाइम्स, है ना, that will be nine five ज़ा फोर्टी फाइव एक्स। ठीक, फाइव से करेंगे फोर टाइम्स, फोर टू ज़ा eight x is equal to rupees two hundred six. ठीक, तो यहाँ से सम करोगे तो fifty fifty hundred and three कितना आ गया, hundred and three x by twenty is equal to rupees two hundred six. ठीक, तो एक्स का वैल्यू क्या हो गया, दो सौ छः गुने बीस बट्टा एक सौ तीन, एक सौ तीन से दो बार में तो एक्स का वैल्यू हो गया फोर्टी। कितना आ गया, एक्स का वैल्यू हो गया फोर्टी। तो नंबर ऑफ कॉइन जो है फिफ्टी पैसा का, number of coin of fifty पैसे इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, five into forty that is eighty, है ना, अस्सी को पचास पैसा है ना। Number of coins of twenty five पैसे is equal to nine into forty that is nine four ज़ा thirty six and zero, three hundred sixty coins होगा पच्चीस पैसा का, और टेन पैसा का कॉइन हो जाएगा four into forty that is one sixty. ठीक है, तो नंबर ऑफ कॉइन्स निकल गया हमारे पास। ठीक, तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसको प्रैक्टिस कीजिएगा आप हायर क्लास में, कुछ क्लास एट में अच्छा इसका क्वेश्चन मॉडिफाई होके आएगा। ठीक है, चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। सी यहाँ फाइव फोर जा two hundred twenty into zero that is two hundred होगा। ठीक है ना, एट्टी लिखा गया था, उसको सही कर लीजिए आप लोग। क्या हो जाएगा यहाँ पे, टू हंड्रेड हो जाएगा। ठीक है, चलो see question number third, the ratio of boys and girls in a school is eight is to three. If the total number of girls be इतना, find the number of boys in the school. बहुत आसान क्वेश्चन है। ठीक है, कुछ नहीं करना है, ratio दे रखा है गर्ल्स और बॉयज़ का, है ना, तो गर्ल्स का थ्री दिया हुआ है ना, तो let the number of girls in the school be three x, therefore three x is equal to three seven five हो जाएगा, क्योंकि ये टोटल नंबर ऑफ गर्ल्स है। तो एक्स का value three seven five by three हो जाएगा, ये हो जाएगा one two five, one twenty five, है ना। एक्स का वैल्यू कितना हो गया वन ट्वेंटी फाइव। तो total number of boys in the school be कितना हो जाएगा एट एक्स, है ना, that is equal to eight into one twenty five, that is one thousand, है ना। मतलब एक हज़ार आपका क्या है, टोटल नंबर ऑफ बॉयज़ होगा स्कूल में, ठीक है। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में। See question number four, the ages of A and B are in the ratio five is to seven. Eight years ago their ages were in the ratio that is seven is to thirteen. Find their present age, ठीक है। क्वेश्चन बहुत सिंपल है। क्वेश्चन कह रहा है कि ए और बी दो पर्सन हैं, उन दोनों का ratio five is to seven है। आठ साल पहले उन दोनों का ratio seven is to thirteen होगा। फाइंड देयर प्रेजेंट एज, है ना। तो सॉल्यूशन में आ जाते हैं। Let the ages of A and B be five x and seven x. This is the present age of A and B. तो आफ्टर एट इयर्स अगो, मतलब आफ्टर नहीं, मतलब आठ साल पहले, वेयर लगाया हुआ है ना, पास्ट है, तो यहाँ पे लिखेंगे एट इयर्स अगो, है ना, there age is that is A is B that is five x minus eight years, B age is B that is seven x minus eight years, है ना। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, है ना, that is the ratio of A and B is seven is to thirteen, ठीक है ना। तो इसको मल्टीप्लाई कीजिए, cross multiplication, that is three, thirteen is multiplied with five x minus eight is equal to seven is multiplied with seven x minus eight. It becomes sixty five x minus thirteen eight जा, एट थ्री जा twenty four two one hundred four, ठीक, is equal to forty nine x minus fifty six. It becomes 65x minus 49x is equal to minus 56 plus 104. <clears throat> Now 16x is equal to see 1 4 60 and, uh, 44, that is 48.
X is equal to 48 by 16, that becomes 3 times, है ना। तो x का वैल्यू कितना आ गया, 3। Therefore A is, is B, uh, is equal to that is 5x, है ना, 5 into 3 that is 15 years. B is, is is equal to 7x that is 7 into 3 that is 21 years, ठीक है। इस तरह हम लोग क्वेश्चन नंबर 4 को बनाएंगे, ठीक है। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे। See, two numbers are in the ratio that is five is to seven. If the sum of the numbers is 720, find the numbers, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में ratio दिया हुआ है फाइव इज टू सेवन और सम उस दोनों का 720 दिया हुआ है, ठीक। हम्म, see the solution of this question. Two numbers are in the ratio that is five is to seven. If the uh, if the sum of the numbers is 720, find the numbers. Let the two numbers be 5x and 7x, ठीक। Therefore <coughs> sum according to question है ना, 5x plus 7x, it becomes 720. So 12x is equal to 720, x is equal to 720 by 12, है ना, 6 times 60. Therefore x का वैल्यू कितना आ गया, 60 आ गया, ठीक है। So the first number is equal to 5 into 60 that is 300, ठीक। Second number is equal to 7 into 60 that is 420, ठीक है। इसको सम करो तो 720 आता है, ठीक है। तो इस तरह हम लोग का वर्ड्स प्रॉब्लम बनेगा किस पे, ratio टॉपिक पे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे proportion के बारे में, ठीक है। Okay, thank you class.